इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Mitroja 15 Tablet का इस्तेमाल डिप्रेशन के इलाज में किया जाता है। यह दवा मस्तिष्क में रासायनिक दूतों यानी कि सेरोटोनिन और नॉरएड्रेनालाइन के स्तर को बढ़ाकर काम करती है, जो मस्तिष्क को शांत करने और नसों को आराम देने में मदद करती है। इस प्रकार आपके अवसाद का इलाज करती है। Mitroja 15 Tablet का उपयोग खाने के साथ या बिना करें। रक्त में एक समान स्तर बनाए रखने के लिए इस दवा को प्रत्येक दिन एक निश्चित समय पर लेने की सलाह दी जाती है। यदि आपको कोई खुराक याद आती है तो जैसे ही आपको याद आए इसे ले लें। किसी भी खुराक को न छोड़ें और बेहतर महसूस होने पर भी उपचार का पूरा कोर्स पूरा करें। यह महत्वपूर्ण है कि यह दवा अचानक बंद न हो, क्योंकि इससे आपके लक्षण और खराब हो सकते हैं। इस दवा के कुछ सामान्य Side effects में मुंह में सूखापन, भूख में वृद्धि और सिरदर्द शामिल हैं। यह चक्कर आना और नींद आने का कारण भी बनता है, इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो। यह दवा वजन बढ़ने का कारण हो सकती है, इसलिए आपको संतुलित आहार लेना चाहिए और नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए। इसके अलावा यदि आप इस दवा को लेने के बाद गले में खराश या बुखार का विकास करते हैं तो अपने डॉक्टर को सूचित करना महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।